नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आज मैं आपका स्वागत कर रही हूं कश्मीर श्रीनगर डल लेक से। जी हाँ, वही डल लेक जो तमाम फिल्मों में आती रही है, वही कश्मीर की वादी जो अनगिनत तरीके से पूरे भारत को आकर्षित करती रही है। आज ये पूरी की पूरी वादी किन सवालों से घिरे हुई है, कौन से ऐसे सवाल हैं, ऐसे सुलगते हुए सवाल कश्मीरियत के, कश्मीर के, कश्मीर में रहने वाले लोगों के, जिनको अभी तक हम और आप और हमारा लोकतंत्र अनसुना करता रहा है। और आज जब मैं आपसे बात कर रही हूं, कम से कम भारत जोड़ो यात्रा जो यहाँ पर समाप्त हुई, उसने उसे एक नेशनल प्लेटफॉर्म पर सामने रखा है। ये बहुत ज़रूरी है कि कश्मीर को हम सिर्फ एक खूबसूरत वादी के तौर पे नहीं, सिर्फ यहाँ पर तिरंगा लहराने के लिए नहीं, बल्कि कश्मीर के जो सुलगते सवाल हैं, जो कश्मीर की जनता का दुख है, जो दर्द है, उसको समझने बूझने का काम करें। और यह काम हमारा मीडिया तकरीबन नहीं करता रहा है। जानबूझकर हम सिर्फ कश्मीर को कश्मीर की सुंदरता तक ही सीमित रखते हैं, क्योंकि यह हमें बहुत पसंद है। आज अपने इस कार्यक्रम में मैं आपके साथ साझा करूंगी कुछ ऐसे सुलगते जलते सवाल, ऐसे परेशान कुन सवाल जिनका जवाब आज नहीं तो कल पूरे भारतीय लोकतंत्र को देना ही होगा। आइए मेरे साथ सैर कीजिए, सफर कीजिए, देखिए, टटोलिए कश्मीर का दुख, कश्मीर की खुशी और कश्मीर की सुंदरता, क्योंकि यह सब कुछ एक साथ ही है। अलग-अलग टुकड़ों में हम और आप इसे महसूस नहीं कर सकते। सबसे पहले यह ध्यान रखिए कि जिन सवालों की हम चर्चा कर रहे हैं, जिस राजनीतिक परिदृश्य की हम चर्चा कर रहे हैं, उसका एक बड़ा कट ऑफ पॉइंट है, बहुत बड़ी लकीर। वह लकीर खींची गई 5 अगस्त 2019 को, जब आर्टिकल 370 हटाया गया और उसके बाद से कश्मीर, जम्मू और लद्दाख को जो वादे किए, वहां कहां पहुंची है 2023 में कश्मीर की जमहूरियत, कश्मीर के लोग किस तरह से देख रहे हैं कि 2019 में जो एक तरफा फैसला मोदी सरकार ने किया था, उसके बाद से कश्मीर को क्या मिला। और यहां जब हम आपके साथ चर्चा करेंगे, हम सिर्फ कश्मीर घाटी की बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे लद्दाख की, हम बात करेंगे जम्मू की भी, क्योंकि इन तमाम जगहों पर अब आवाजें उठने लग गई हैं। पहले लोगों को लग रहा था कि सिर्फ और सिर्फ 370 हटने से घाटी परेशान होगी। लेकिन आज 2023 में यह बात बहुत साफ हो गई है कि 370 हटने के बाद इस पूरे के पूरे इलाके में सब लोग परेशान हैं और बहुत ठोस वजह हैं उनकी परेशानी की। जिस समय मैं आपसे बात कर रही हूं, आपको स्क्रीन पे जो तस्वीरें दिखाई देंगी वो जम्मू से भी हैं, वो लद्दाख से हैं। लद्दाख में सोनम वांगचुक पांच दिन तक भूख हड़ताल पर बैठते हैं। वजह वजह यह कि जो वादा किया था वह पूरा नहीं किया और पूरी की पूरी जो वहाँ की इकॉनमी है, वहाँ का जो पूरा का पूरा पर्यावरण है, उसे नष्ट करने पर उतारू है मोदी सरकार। दोस्तों, आपको मेरे हाथ में एक कांगड़ी दिखाई दे रही होगी। यह गर्माहट के लिए होती है, पूरे कश्मीर में इसका इस्तेमाल होता है। और हमने देखा कि जब भारत जोड़ो यात्रा का समापन हो रहा था तब जिस तरह से बर्फबारी थी और उस बर्फबारी के बीच तमाम लोग खड़े होकर पहली बार 2019 के बाद सड़कों पर उतरे थे इसी गर्माहट को महसूस करने के लिए। राजनीतिक गर्माहट, पहली बड़ी पॉलिटिकल एक्टिविटी 2019 के बाद जो कश्मीर की धरती पर हुई वह भारत जोड़ो यात्रा के तौर पर हुई। क्यों ऐसा हाल, क्यों कश्मीर का? यह एक बहुत बड़ा सवाल है जो कश्मीर के रहने वाले हर बाशिंदे के दिल में उबल रहा है। जो भाप यहाँ दिखाई दे रही है वही भाप उनके दिलों में है कि आखिर क्यों वे भारतीय नागरिक हैं, उनको देश का कॉन्स्टिट्यूशन वही अधिकार देता है जो आपको और हमें देता है। फिर एक पॉलिटिकल एक्टिविटी से उन्हें क्यों महरूम किया गया? जब बात होती है अखंड भारत की, एक भारत की, श्रेष्ठ भारत की, तब क्या हम कश्मीर को काट के सोचते हैं? नहीं। लेकिन जब अधिकारों की बात होती है, जब आवाज उठाने की बात होती है, तब हम गायब कर देते हैं कश्मीर को। कश्मीर के लोगों के बुनियादी अधिकारों के बारे में सोचना, समझना, सवाल उठाना जुर्म हो जाता है। क्यों? अब देखिए, 370 हटाने के बाद केंद्र सरकार ने कश्मीर को क्या दिया? कश्मीर को दिया बुलडोजर। जी हाँ, इतनी सर्दियां हैं यहाँ पर, यह सर्दी का सबसे खौफनाक दौर है। 40 दिन कश्मीर में सब कुछ जम जाता है और ठीक इसी दौरान यहाँ पर बुलडोज़र चल रहे हैं। और बुलडोज़र का खौफ एक राजनीतिक खौफ है, क्योंकि जिस तरह से इंक्रोचमेंट को हटाने के नाम पर लोगों को, उनके घर को ध्वस्त किया जा रहा है, उसमें पॉलिटिकल पार्टीज से जुड़े हुए नेता हैं और यह बताने की कोशिश की जा रही है कि यह जो मोदी जी का बुलडोज़र है, जो केंद्र सरकार का बुलडोज़र है, वह सब कुछ ध्वस्त कर सकता है और कहीं से भी कोई कानूनी मदद या प्रशासनिक मदद नहीं मिल सकती है।
ऐसा क्यों है कि बुलडोजर चाहे उत्तर प्रदेश में चले, चाहे मध्य प्रदेश में चले, और अब जब कश्मीर की घाटी में चल रहा है, वह तकरीबन हर जगह देश के कानून से जो नागरिक को राहत मिलती है उसकी धज्जियां उड़ाता है। दरअसल ये जो बुलडोजर चल रहा है, यह बताते हुए चल रहा है कि इस देश में कानून का राज नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन का राज नहीं, बुलडोजर और बुलडोजर चलाने वाली राजनीतिक सत्ता का हाथ है। वह कंट्रोल कर रही है, चुटकियों में तय करती है कि इसका घर यहाँ बना हुआ है, उसे हटा दिया जाए, और इसने इस ज़मीन का अतिक्रमण यहाँ किया हुआ है, उसको हटा दिया जाए। आपको जो खबरें दिख रही हैं वे सब खबरें बहुत मुश्किल से छपती हैं। वे खबरें दरअसल आती ही नहीं हैं। जो आती हैं वह बताती हैं कि कश्मीर में बहुत बड़े पैमाने पर लोगों को कंट्रोल करने, लोगों को खौफजदा रखने की एक साजिश चल रही है, ताकि कोई पत्रकार, कोई लेखक, कोई सोशल एक्टिविस्ट, कोई पॉलिटिकल लीडर अगर सरकार से सवाल पूछता है, पूछता है कि 2019 से लेकर अभी तक यहाँ पॉलिटिकल प्रोसेस क्यों नहीं, यहाँ पर बेरोजगारी क्यों है, यहाँ पर सेब के दाम क्यों नहीं मिल रहे, तो उन्हें दिखाई देता है बुलडोजर। अब आइए देखिए, मैं आपके साथ चर्चा कर रही हूँ 370 हटाए जाने की। यह सवाल ऐसा है जिसे बाकी भारत में, भारत के बाकी हिस्सों में बहुत दूसरे ढंग से देखा जाता है और कश्मीर की घाटी में बिल्कुल दूसरे ढंग से देखा जाता है। लेकिन एक और जो अहम सवाल है कि 370 हटने के बाद जिस तरह से लोगों से बड़े पैमाने पर पूछताछ हुई, जिस तरह से लोगों को हाउस अरेस्ट किया गया, वह तो चलिए अतीत की बात हुई, लेकिन अभी हाल में दो महीने पहले कश्मीर घाटी से एक शख्स को उठाया जाता है जो भारतीय नागरिक है, वो आज तक मिसिंग है। सवाल बहुत बुनियादी है कि क्या इन परिवारों को इस निज़ाम से यह जानने का हक है कि नहीं कि उनके परिजनों को जो उठाया जा रहा है वे कहाँ हैं। मैं यहाँ इस बात का जिक्र इसलिए कर रही हूँ क्योंकि यह इस समय एक राजनीतिक सवाल है। आपको याद दिला दें कि इसी 30 तारीख को, 30 जनवरी को जब राहुल गांधी शेरे कश्मीर स्टेडियम से अपनी बात रख रहे थे, तब उन्होंने एक बहुत अहम बात कही जो तमाम कश्मीरियों के दिल को छुई। उन्होंने कहा कि किसी का भी अपने घर से गायब होना, किसी के घर भी ऐसा फोन पहुंचना कि वह शख्स नहीं रहा है, शहीद हो गया है, एनकाउंटर में मारा गया है, यह क्रम खत्म होना चाहिए। भारतीय लोकतंत्र में इस तरह की खबरों को झेलने की किसी को ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, चाहे वह कश्मीर का शख्स हो या फिर भारत के किसी भी राज्य का। और मुझे लगता है आप भी इस बात से सहमत होंगे कि हर भारतीय नागरिक को जीने का हक, जीने की गारंटी एक समान होनी चाहिए। अब आइए चलते हैं कश्मीरी सेब को देखने के लिए। पूरी भारत में और दुनिया के अनगिनत हिस्सों में कश्मीर के सेब मशहूर रहे हैं, अपने स्वाद के लिए, अपनी लाल लाल छवि के लिए। और आप देखिए कि कश्मीर में जब 370 हटी थी तब पूरे के पूरे कश्मीर, जम्मू और लद्दाख में यह वादा किया गया था कि बड़े पैमाने पर लोगों को रोज़गार दिया जाएगा, लोगों का जो अभी का रोज़गार है उसे स्टेबल करने, उसको स्थिर करने और आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। लेकिन आज बेरोज़गारी कश्मीर में चरम पर है। जम्मू का नौजवान परेशान है। लद्दाख से सोनम वांगचुक हमें मैसेज दे रहे हैं कि वहां पर बेरोजगारी चरम पर है और मोदी सरकार ने जो रोजगार देने का वादा किया था वह पूरी तरह से विफल रहा, तकरीबन उसी तरह से जैसे अच्छे दिन का वादा था और 15 लाख रुपए देने की बात थी। आज कश्मीर का नौजवान निश्चित तौर पर यह जानना चाहता है कि जो रोजगार का वादा था, जो कारोबार को बढ़ाने का वादा था, वह पूरा करने के बजाय उल्टा काम क्यों हो रहा है, क्योंकि यह उल्टा काम बहुत खतरनाक है। कश्मीर में खड़े होइए तो पता चलता है कि यहाँ पर जो सेब उगाने वाले लोग हैं वह किस तरह से तिल तिल कर मर रहे हैं, क्यों मजबूर हो रहे हैं अपने सेब की फसल को आग लगाने के लिए। और इस पर जो रिपोर्ट होती है, रिपोर्ट करने वाले लोगों पर दबाव बनाया जाता है। क्यों? ये जो बेरोजगारी है, ये जो यहाँ की पूरी की पूरी इकॉनमी है, चाहे सेब हो या ड्राई फ्रूट्स, उसे क्रश करने पर क्यों उतारू है मोदी सरकार? यह सवाल एक बहुत अहम सवाल है जो कश्मीर की धरती से पूछा जा रहा है। आइए अब जरा जायजा लेते हैं लोकतंत्र के चौथे खंबे का। क्या हाल है कश्मीर में? कश्मीर में प्रेस क्लब खत्म कर दिया गया, यहाँ पर पुलिस चौकी चल रही है। क्यों? क्योंकि एक बात बहुत साफ थी कि यहाँ का जो नौजवान पत्रकार है, यहाँ के जो बाकी पत्रकार हैं, वे तमाम दबाव को झेलते हुए रिपोर्टिंग कर रहे थे, ज़मीन से जुड़े हुए अहम मुद्दे सामने ला रहे थे। और आप देखिए, जिस समय मैं आपसे बात कर रही हूँ, कश्मीर के तीन युवा पत्रकार जेल में हैं, सज्जाद गुल, फहाद शाह और आसिफ सुल्तान। ये तीनों जेल में हैं, अलग-अलग वजहों से जेल में हैं, अलग-अलग केसेस से जेल में हैं। और लगातार जो खौफ का साया है वो इस कदर है कि पूरी दुनिया ने देखा कि जब कश्मीर की एक महिला फोटो जर्नलिस्ट को पुरस्कार मिलता है, पुलित्जर अवार्ड से सम्मानित होती हैं सना मट्टो, उस समय उनको वह अवार्ड लेने तक जाने नहीं दिया जाता, रोक दिया जाता है। वजह ऐसा क्या है कि यहाँ का जर्नलिस्ट रिपोर्ट नहीं कर सकता और रिपोर्ट करने से सरकार इतनी खौफजदा क्यों है? यह ऐसा सवाल है जिस पर बाकी मीडिया चुप है। और इसी से जुड़ा एक और सवाल है, श्रीनगर का कश्मीर रेडियो बहुत मशहूर रहा है, उसकी एक अलग पहुंच और रसूख रहा है, लेकिन आप देखिए कि 370 हटने के बाद उसे ऑल इंडिया रेडियो में तब्दील कर दिया जाता है और बड़े पैमाने पर नौकरियां तो जाती हैं, जो वहाँ के बुनियादी प्रोग्राम थे, जिन कल्चरल प्रोग्राम्स के लिए वो मशहूर था, दूर दराज से जो फोक आर्टिस्ट उसमें आते थे, वह सब खत्म हो जाता है। सिर्फ पांच छह भाषाओं में मोदी जी की मन की बात का तर्जुमा होता है, कश्मीरी में होता है, उर्दू में होता है, पंजाबी में होता है, एक दो भाषाएं और, और उसे प्रसारित और प्रचारित किया जाता है। कश्मीर की धरती यह सवाल पूछ रही है कि क्या उसे अपने मीडिया अपनी खबरें देने सुनाने का हक नहीं? कश्मीर के राजनीतिक परिदृश्य में बहुत बड़े पैमाने पर तब्दीली की कोशिश है, जिसे लेकर अभी कश्मीर में उस तरह से खदबदाहट तो नहीं, लेकिन यहाँ की जो पॉलिटिकल क्लास है वह चिंतित ज़रूर दिखाई दे रही है। जिस तरह से डीलिमिटेशन किया गया, जिस तरह से जम्मू की सीटें बढ़ाई गईं, कश्मीर के बराबर उसे पहुंचाने की कोशिश की गई, इसे लेकर अलग-अलग कयास लग रहे हैं। और इसी बीच जिस तरह से पहाड़ियों को रिजर्वेशन दिया गया, गुर्जर और बकरवाल के बराबर किया गया, इसे लेकर भी जो सवाल है वह सवाल बहुत ज़मीनी और बहुत बुनियादी सवाल है कि आखिर भारतीय जनता पार्टी, देश के गृह मंत्री अमित शाह ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्या वह एक पॉलिटिकल डेमोग्राफी में चेंज चाहते हैं? अगर चेंज चाहते हैं तो उससे वे हासिल क्या करेंगे? क्योंकि इन तमाम सवालों का जवाब अभी तक अमित शाह ने कश्मीर की जनता को नहीं दिया। एक और अहम सवाल जिसकी ध्वनि कुछ-कुछ राहुल गांधी ने अपने भाषण में हमें सुनाई दी थी, वह सवाल कश्मीर में सुरक्षा का, कश्मीर में आतंकवाद पर नियंत्रण का। क्योंकि हम सब जानते हैं कि 370 हटाने के बाद से मोदी सरकार लगातार ये दावा कर रही थी कि उसने आतंकवाद को कंट्रोल कर लिया है, लेकिन जो घटनाक्रम दिखाई दे रहा है, जिस तरह से किलिंग्स हो रही हैं, सिविलियन की किलिंग हो रही है, यहाँ पर माइनॉरिटी की किलिंग हो रही है, कश्मीरी पंडितों को निशाने पे लिया जा रहा है। और अगर 2023 की पहली जनवरी की घटना को आप देखिए, जिस तरह से 9 भारतीय नागरिक मारे जाते हैं, उसके बाद ग्रेनेड के हमले की भी खबरें अलग-अलग जगहों से आती हैं। ये सब जो दृश्य है वह दृश्य बता रहा है कि कुछ और चल रहा है जो खदबदा रहा है बहुत भीतर से। शायद यही वजह है कि आप देखते हैं कि देश के गृह मंत्री अमित शाह दोबारा उस स्ट्रक्चर को स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं जो बहुत कुछ छत्तीसगढ़ में चल रहे सलवा जुडुम से मिलता जुलता है। 1990 में यहाँ पर आतंकवाद को रोकने के नाम पर शुरू किया गया था विलेज डिफेंस गार्ड, उसकी दोबारा वापसी होती है। इसका ऐलान खुद गृह मंत्री करते हैं। और इस बार ये जो नागरिकों को हथियार दिए जा रहे हैं ये बहुत एडवांस किस्म के हैं और कश्मीरियों को इस बात का बहुत तगड़ा खौफ है कि इससे एक बार फिर कश्मीर घाटी का सांप्रदायिक सौहार्द बिगड़ सकता है। आखिर क्या वजह है? क्या स्टेट मशीनरी पूरी तरह से विफल है कि इन इलाकों में दोबारा नागरिकों को हथियार बंद किया जा रहा है? किससे लड़ेंगे वे? कौन है उनका दुश्मन? दोस्तों, ये वे कुछ सवाल हैं जो मैं आपके साथ साझा करना चाहती हूँ कश्मीर की धरती से। ये ऐसे सवाल हैं जो भारतीय लोकतंत्र की तरफ राह तक रहे हैं। ये ऐसे सवाल हैं जो कश्मीरियत से जुड़े हुए सवाल हैं। ये ऐसे सवाल हैं जो सिर्फ कश्मीर के भविष्य नहीं, देश के भविष्य से जुड़े हुए हैं। हम सब ने देखा है कि चाहे वो बुलडोज़र हो या फिर खौफ का साया, वह सिर्फ कश्मीर तक नहीं, पूरे भारतीय लोकतंत्र का सबसे बड़ा चेहरा बन गया है। लिहाजा अगर हमें आपको अपने वतन से प्यार करना है तो कश्मीर के इन सुलगते सवालों को सुनना, समझना और अपने सवाल मानकर चुनी हुई सरकारों के सामने पेश करना होगा, क्योंकि कश्मीरियों के पास अभी चुनी हुई सरकार नहीं है। और जिस तरह से महबूबा मुफ्ती या उमर अब्दुल्ला को कैद किया गया था, उनके पॉलिटिकल पावर हटाई गई थी, उसने एक संदेश बहुत साफ दिया है कश्मीर की घाटी को कि यहाँ पर politics किस तरह से मुड़ेगी, किस दिशा को लेगी, इसका फैसला दिल्ली करेगा। इस पूरे के पूरे खौफ के माहौल को तोड़ने का काम निश्चित तौर पर भारत जोड़ो यात्रा ने किया, जिसे हमने बहुत मजबूती के साथ आपको दिखाया, शेयर किया कि यहाँ की कश्मीर की जनता आखिर क्यों इस पॉलिटिकल एक्टिविटी से खुद को जोड़ना चाहती है, क्योंकि उसके पास फिलहाल कोई और रास्ता दिख नहीं रहा, सूझ नहीं रहा। शुक्रिया।